बोड मॉर्णिंग माई डियर स्टुडेंट वेलकम टूर क्लास बेटा आज आपका हिंदी लिट्रेचर में चैप्टर टेन स्वास्त सबसे बड़ा धन इस चैप्टर का रिविजन हम लेंगे आज का रिविजन वर्ग है आपका बेटा वर्ड मेनी यानि सब्द अर्थ तो आपको अपनी हिंदी लिट्रेचर की क्लास वर्ग कॉपी में ही दिविजन वर्ग करना है ओके बेटा बेटा आज आपका रिविजन है चैप्टर टेन का तो सबसे पहले क्लास वर्ग डेट रिविजन चैप्टर नमबर और चैप्टर नेम चैप्टर नेम है स्वास्त सब सबसे बड़ा धन ओके तो आज इस चैप्टर का रिविजन है वर्ड मीनिंग तो आपको अपनी हिंदी लिट्रेचर की कौपी में करना है ओके सब्द अर्थ आपको सब्द भी लिखना है और अर्थ भी लिखना है नमबर वन पर है सम्मान सम्मान का क्या अर्थ होता है आपको लिखना है नमबर टू संकेत नमबर टू है संकेत नमबर थ्री आपार अपार स्वास्त का क्या अर्थ होता है आपको लिखना है नमबर फाइव नमबर फाइव पर है नियामत नियामत नमबर फाइव पर है नियामत नमबर शिक्स नमबर शिक्स पर है आनंद आनंद का क्या अर्थ होता है आपको लिखना है नमबर 7 पर है प्रयास नमबर 8 पर है निवृत नमबर 9 पर है आपका ब्रहमण नमबर 9 पर है ब्रहमण नमबर 10 पर है फूर्ति नमबर 10 पर है इस फूर्ति नमबर 11 पर है सुद्ध नमबर 11 पर है सुद्ध और नमबर 12 पर दिया हुआ है नमबर 12 पर है घनिस्ट नमबर 12 पर है घनिस्ट वेटा ये आपके word meaning हो गए आपको इनका अर्थ लिखना है शब्द भी लिखना है और अर्थ भी लिखना है नमबर वन सम्मान, संकेत, आपार, स्वास्त, नियामत, आनंद, प्रयास, निवरित, ब्रमण, इस्पूर्ती, सुद्ध और घनिस्ट वेटा ये आपके classwork है, आपका homework है आपका homework इसी chapter में जो आपका feeling in the blanks है lesson 10 का आपको उसको learn करना है lesson 10, रिक्त स्थान, याद करना रिक्त स्थान, याद करना ओके, thank you, have a nice day